नमस्ते सभी, नमस्ते कुमार भैया।
नमस्ते भैया, सुनील भैया नमस्ते, सभी को नमस्ते।
तो हम सभी ने U H V three morning sessions attend किए, उसी तरह से एक्सरसाइज वन एंड टू, अभ्यास एक और दो, वो भी इस सेशन को भी हमने सुना और अपने में जांचने का भी प्रयास किया हुआ है। तो इस पूरे सत्र से हमारी जो भी समझदारी बन पा रही है और जो भी प्रयास हम कर रहे हैं, और उसी तरह से यूएचवी की तरफ आगे के लिए हमारी क्या कमिटमेंट है, क्या प्रोग्राम है, इसके बारे में हम अभी बातें रख रहे हैं। तो एटीन नाइनटीन से हम लोगों ने इस शेयरिंग को शुरू किया है। आज से जो वॉलेंटियर्स है कि जो बहुत सारे वॉलेंटियर्स फर्स्ट टाइम भी, भी जुड़े हैं या तो दूसरी बार कर रहे हैं, वो वॉलेंटियर्स अपनी शेयरिंग को रखने जा रहे हैं। तो इस कड़ी में आज दो शेयरिंग्स है, एक Prashant Daigavane भैया, इनकी शेयरिंग है, और उनके बाद में फिर शीला मिश्रा दीदी अपनी बातें रखेंगी। अभी पहले मैं Prashant Daigavane भैया है उनका परिचय देता हूँ। भैया professor and dean infrastructure at government college of engineering Nagpur में है। भैया पहले से ही मतलब सोशल एक्टिविटीज में काफ़ी सक्रिय है। जैसे भैया ने बात रखी थी कि उन्होंने उनके जो कैंपस है वहाँ पे ट्री प्लांटेशन का एक बहुत बड़ा प्रोग्राम चलाया है। भैया यूएचबी के साथ में कोरोना पीरियड में जुड़े थे कि जब, जब अभी तक उन्होंने लगभग दो इंट्रोडक्टरी और तीन यूएचबी टू के वर्कशॉप्स किए। उसी तरह से जो A I C T sponsor F D P था उसमें भैया ने एलपीसी के पद पर अपनी भूमिका निभाई थी। और हमने ये भी देखा था कि ऑलमोस्ट हर रोज भैया का एक क्वेश्चन या कुछ शेयरिंग आती थी कि जिससे हमें काफ़ी लाभ मिलता था। तो आज हम चाहते हैं कि भैया अपनी बात रखें, तो मैं Prashant Daigavane भैया को आमंत्रित करता हूँ। भैया welcome.
जी भैया।
हाँ नमस्ते।
जी भैया नमस्ते सभी को। भैया यशवंत भैया बहुत बहुत शुक्रिया मेरे बारे में इतना कुछ बोलने के लिए। मैं इसे अपना ये तो नहीं समझता हूँ जो मूल्यांकन हम करते हैं, तो मैं इसे राइट इवैल्यूएशन ही समझ रहा हूँ। ये ना आदि मूल्यन है ना अवमूल्यन है, आपने जो भी मेरे बारे में बोला है। तो जी भैया मेरा शेयरिंग का टाइम शुरू हो गया ऐसा मैं समझता हूँ। तो शुरुआत करने से पहले सभी को नमस्ते। और आप सब गुरु है तो गुरु के प्रति मैं मेरा कहीं भी जब भाषण शुरू करता हूँ तो मैं गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर् देव महेश्वरा गुरुर् साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। आप सभी गुरुओं को और मेरे सेशन के गुरु कुमार भैया, मैं जानता हूँ भैया ऐसी हड़बड़ी ना करे ये बोलने वाले हैं सर, लेकिन मैं चालू कर रहा हूँ। तो पहला पॉइंट है मेरा संक्षिप्त परिचय, मैं एक मिनट रखा हूँ उसके लिए। दूसरे पाँच जो मैंने बिंदु रखे ए बी सी डी मानव मुख्य रूप से मैं, प्रकृति, अस्तित्व, मानवीय आचरण, इसमें मैं पाँच मिनट देना चाहूँगा। फिर अभ्यास एक और दो में क्या समझ बनी है? भैया, इसमें तो बहुत कुछ है, मैंने इतना सारा मेरा जर्नल भी मैं शेयर करूँगा, तो मुझे ये पंद्रह मिनट तो बहुत कम लग रहे हैं, तो वो बाद में कुछ करेंगे, लेकिन अभी मैं पांच ही मिनट में उसमें कुछ बोलूंगा। चौथा पॉइंट है, इस समझ के साथ पिछले चार महीने में मुझमें क्या परिमार्जन दिखा है, इसके लिए मैंने एक इंटरेस्टिंग आंसर तैयार किया है, जो कि मेरा बेटर हाफ मुझे हमेशा हेल्प करती है, वो एक मिनट या दो मिनट बोलेंगे, उसे कुछ पॉइंट मैंने लिख के दिए हैं। एंड लास्ट भैया, मैं मेरी जिम्मेदारी शेयर करना चाहूंगा, जो मैं कर ही रहा हूं और जो कल यशवंत भैया से भी मैंने बात किया, तो वो पॉइंट मैं रखता हूं। तो ये मेरा एक मिनट में मैंने ये सारा समराइज कर दिया। तो भैया मैं अपने बारे में बताना तो मेरा नाम आपको पता चल गया है। मेरे पिताजी कॉलेज के प्रिंसिपल थे, जूनियर कॉलेज के। मैं डॉक्टर प्रशांत भाऊराव जी डायगव्हाणे, हम लोग वर्धा डिस्ट्रिक्ट से महाराष्ट्र में है। मेरा गांव पौनार है। मैं ऐसे गांव में हूं जहां विनोबा भावे का साथ जिसको बोलेंगे, मैं बचपन में दस साल उनके साथ मैंने देखे। तो मेरा 65 का बर्थडे है और वो 75 के आसपास उनकी डेथ हुई। तो मैं 10 साल उनके सारे जो छोटे-छोटे प्रोग्राम थे हमारे स्कूल में, उसमें मैं गया हूँ और वही गांव में रहा हूँ। और गांधी जी का गांव तीन किलोमीटर दूर है, जहाँ मेरी खेती है, वहां सेवाग्राम है। तो ये जो भैया यूएचयू में हम पढ़ रहे हैं या पढ़ना लिखना अभी शुरू, शुरू किया, ये बचपन से ही हमारे साथ है। मेरा एक भाई, मैं सबसे बड़ा हूँ, <clears throat> दूसरा छोटा, जो यहाँ का नागपुर रीजन का joint director in charge, he is principal of polytechnic. तीसरा भाई एमटेक होके आईआईटी कानपुर से करके वो बाहर था, अभी बेंगलोर में सेटल है। एक बहन है, हम तीनों भाई में छोटी चौथी बहन, वो आज असिस्टेंट कमिश्नर के पद पे नागपुर में ही पशु विज्ञान से संबंधित है, वेटरनरी की वो करती है। मेरी मिसेज भी डॉक्टरेट है, she is PhD in home economics, housewife है। मेरा एक लड़का है जो एमटेक हो चुका है और पहले वो भी थोड़ा सा ये करके उसने अभी कंपनी शुरू की है खुद की, और उसकी स्पाउस जो है मेरी सुनबाई रुमानी, वो भी ऑनलाइन वर्किंग में है, she is also MBA. और मेरी एक बेटी है भैया जो मुंबई में है अभी, केपीएमजी कंपनी ने उसे सिलेक्ट किया है, IT में काम करती है। तो ये मेरा छोटा सा परिचय, परिवार और परिचय है। ये मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ ये परिवार को जाता है। और सबसे बड़ी बात जो मैं आखिरी में बता रहा हूँ वो है मेरे मम्मी, मम्मी के आशीर्वाद जो मेरे साथ रहती है, 77 इयर्स की है, पिताजी नहीं रहे हैं, लेकिन उसके पूरे आशीर्वाद मेरे साथ है। सवेरे यूएचवी के साथ मैं उसका भी ख्याल करता हूँ मॉर्निंग सेशंस में, तो वो भी कभी-कभी जैसा भी उसे जमता है वो सुन लेती है। तो भैया ये मेरे बारे में बात होगी, दो तीन मिनट मैंने बोल दिया है। अभी मैं दूसरे बिंदु पे जाता हूं कि मुझे अभी क्या गति मिली है।
तो मानव को समझने में मैं तो मैं फिर से नाम लेना चाहूँगा कुमार भैया, hats off to you really. वो जिस लहजे में बताते हैं कि हमको वो समझना ही पड़ता है। अभी अभी यशवंत भैया ने बताया कि मैंने हर इसमें जो भी मैंने आउट ऑफ 112 में से करीब करीब 100 में तो भी मेरे क्वेश्चन आपको मिलेंगे। और मैंने ये जाना है कि पहले आधा घंटा सुनना है और उसके बाद के मिनट में हमना क्वेश्चन रखना है। तो ये मानवता के लिए एक अच्छा जो भाव हमको मिलता है, जो मानवता की मूल्य है, वो मैंने रखा है कि पहले सुनना फिर उसके बाद ही बोलना। मैंने कभी भी एक आधे इसमें ही शुरुआत में पूछा होगा, अदरवाइज जो मुझे सही में समझ नहीं आया या जहाँ मेरा प्रश्न बना वही मैंने किया है। फिर भैया प्रकृति तो आप देख रहे हैं, अभी भी मैं प्रकृति में बैठा हूँ, ऐसा घर चूज किया है मैंने, ऐसा प्लॉट देखा, ऐसे आजू बाजू में पेड़ लगाए कि जैसे भैया के आजू बाजू में चहचहाट सुनाई देती है। अभी भी मेरे देखिए, अभी भी इर्द गिर्द में छोटे छोटे आवाज आ रहे हैं। अस्तित्व को तो अभी मैं जानने लग गया हूँ, ये तो अभी हमारा स्टेप टू का अभ्यास दो का पूरा काम है कि अपने को जानने इसमें पूरा लगे रहना है। तो उसमें जस्ट अभी शुरुआत कर दी है, देख पा रहा हूँ। और मानवीय आचरण जिसको हम ह्यूमन कंडक्ट बोल रहे हैं, इसे भैया ने जो बातें बताई है, जो हमने लिख के रखा है या मेरे डायरी में मैं देख पा रहा हूँ, संगीत में रहना, participation universal order, then human relationship, और ये बाकी सारी बातें मैं वहाँ पे आता हूँ थोड़ी देर के बाद, अभ्यास एक और दो के बारे में बात करूँगा। तो इस पे मेरा काम चल रहा है भैया, और ये सभी लोगों को इसी तरह से जाना है। मुझे अच्छी तरह से याद है, दूसरे या तीसरे दिन भैया ने एक प्रश्न पूछा था, कितने लोगों ने अपनी डायरी बनाई है? तो उस वक्त सही में हमको ऐसा लगा था कि भैया ये डायरी वगैरह के अपने से बस के बात नहीं, कुछ काम की चीज नहीं। लेकिन भैया आज जो मेरे सामने डायरी है और कल रात 11 बजे तक, वैसे मैं 10 बजे सोता हूँ ह्यूमन कंडक्ट के अनुसार, या 10 बजे सोना और साढ़े पांच को उठना, लेकिन कल मैंने एक घंटा वो पूरी डायरी पढ़ी, उसको रिवाइज किया और थोड़े थोड़े से सेशंस को भी देखा यूट्यूब में, तो मैं कुछ बता पाऊँगा ऐसा मुझे लग रहा है। ये 20 मिनट का जो समय मुझे मिला है वो मुझे बहुत ही कम लग रहा है, लेकिन देखता हूँ मैं कितना कर पाता हूँ। तो ये अभ्यास एक और दो में क्या समझ बनी, ये जो क्वेश्चन है, इसमें अभ्यास एक में हम हमने टोटल आठ पॉइंट देखे, वैसे सात है लेकिन सिक्स ए और सिक्स बी को पकड़ के वो आठ हो जाते हैं। मैं क्विकली जाता हूँ। पहले में भाव में सजग होना है, जैसा है वैसा देखना है। दूसरे में भाव का स्वमूल्यांकन निरंतर करते रहना है। तीसरे में अपने स्थिति का स्वमूल्यांकन करना है, मैं स्नेह में हूँ या द्वेष में हूँ। मुझे आपने देखा होगा, पाया है कभी भी, कुमार भैया ने भी मेरे क्वेश्चन पे अगर कुछ बोलते, भैया हड़बड़ी ना करे, भैया ये क्या आप बोल रहे हैं, ये अपने लिए सही नहीं है। तो मैं द्वेष का भाव बिल्कुल नहीं हुआ। आपने देखा होगा मेरे शेयरिंग में मेरी बोलना कम और हंसना ज़्यादा <laughs> आपको मिल रहा है। तो ये भाव मैं डेवलप कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ। फिर हमारे भाव के लिए हम खुद ही जिम्मेदार हैं, चौथा पॉइंट। पांचवे में हमारा निर्णय जो है ये सही समझ और सही मान्यता के आधार पर रहना चाहिए। छठवां जो है संबंध में जीना या विरोध में जीना, ये सिक्स ए में आता है। सिक्स बी में जाता है, अगर विरोध आया है तो हमको संबंध के लिए क्या करना चाहिए, चिंतन बढ़ाना है, चिंतन बोध अनुभव। फिर हमने देखा कि सातवें पॉइंट में जो मेरे अंदर चल रहा है, इस वक्त भी भैया मेरे अंदर कुछ चल रहा है कि मैं अपनी प्रस्तुति कितनी अच्छी करूं, किस तरह से करूं, सहज भाव से कैसी हो, जैसा मैं क्वेश्चन पूछता था वैसा ही मेरा भाव है कि नहीं। तो ये जो सब देखने का जो भाव है भैया, ये हमने अभ्यास एक में कर लिया। मैं इसके प्रति कुछ दो एक दो उदाहरण मैंने रखे, वो अभ्यास दो पूरा करने के बाद मैं देता हूँ या स्टेप्स बताता हूँ। अभ्यास दो में भैया एक तो एकदम जो हमने पहले के लेक्चर्स किए डे थर्टी फाइव के बाद हम उसमें घुस गए, तो उसमें जब हम गए तो उसमें खास करके मैंने तीन स्टेप देखी है कि पहले मैं के द्वारा मैं और शरीर को देखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है भैया। उसमें हमको चेतना और जड़ इसके बारे में दूरी मालूम हो जाती है और उसकी संवेदना को देखते हैं। दूसरे में देखा हमने स्टेप टू में कि मैं और शरीर के बीच क्या आदान प्रदान हो रहा है। आदान प्रदान को बिल्कुल देखना है, अच्छे भाव, संयम भाव या कुछ संवेदना, जो भैया ने या परसों निधि दीदी ने मच्छर का एग्जाम्पल दिया वो बहुत ही सही था, उस हिसाब से देना है। और जो भी मेरे भाव में चल रहा है, अगर हम अच्छे भाव संयम से करते हैं, तो कुमार भैया ने बताया है कि हमको जीने में जो जीना है, सो कुमार भैया ने मेरी शेयरिंग में जो क्वेश्चंस है उसमें बताया था कि भैया आप सौ साल तक जिए। जी बिल्कुल, हम अगर अच्छे भाव और संयम से जिए तो 24 से 14 घंटे तक आपने लिख के दिया, मैंने लिख के रखा है, सुखपूर्वक हम जी सकते हैं और दूसरों को भी सुखी करते हुए हम जी सकते हैं। और उसमें आपने ये भी बताया था कि भैया सेल्फ के तीन नाम हो सकते हैं, उसको आत्मा भी बोला जा सकता है, उसमें नोइंग भी जाना जा सकता है और रियलाइजेशन। और लास्ट भैया अभ्यास दो में हमने ये पढ़ा है कि निर्णय कौन लेता है, निर्णय कौन लेता है, मैं लेता हूं या शरीर लेता है। इसका क्वेश्चन का आंसर सभी को मालूम है, लेकिन थोड़ा सा इसमें अभी भी आगे जाने की जरूरत है। हर बार देखते रहना है, हर बार हमारा ट्रैफिक कंट्रोल करते रहना है। तो मैं भैया ट्रैफिक कंट्रोल के बारे में भाव पे आ जाता हूं। अभ्यास दो में जो हमने सुना है, अभ्यास सॉरी अभ्यास एक में कि भाव में सजग होना, भाव में सजग होना, इसके लिए मैंने जो एफडीपी कंडक्ट किया है यहाँ नागपुर में हमारे गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ़ इंजीनियरिंग में तो उमेश भैया ने हमको काफ़ी, मैं और मेरे प्राचार्य रेवत भैया, वो भी जीवीएचयू में लगे हैं। उन्होंने अपना सात दिन का जो चार्ज है, पाँच दिन का, वो किसी दूसरे टीचर को देके खुद हमारे साथ गद्दी पे बैठ के पूरे सेशंस अटेंड किए। तो इसमें उमेश भैया ने एक एग्ज़ाम्पल दिया था, उसी को मैं बताता हूँ कि what is the difference between भाव एंड विचार। भैया ने ये बताया है, कुमार भैया ने, कि हम सब विचार में ही लगे हैं, भाव को नहीं देख रहे, हम विचार में ही उधेड़बिन चल रही है, ये सोच रहे हैं ये। तो उसमें एक भैया ने छोटा सा एग्जांपल मैं आधे मिनट में देना चाहूँगा। हमारे जैसे स्टूडेंट्स टीचर से कुछ सीख रहे थे और टीचर ने ये बताया, गुरु ने, कि उन्होंने अपनी अपनी ये बता दी कि मेरी जीवन शैली कैसी है। तो गुरु ने ये बोल दिया कि मैं स्त्री के बारे में, मैं अगर कहीं है तो मैं ऐसा ही बोल दिया कि महिला के बारे में मैं हूँ कि उनको छूता तक नहीं है, मतलब जब गलती से भी धक्का लग जाए कुछ। जब ये शिष्य और गुरु जा रहे थे, एक नदी आ गई, वहाँ उनको उन्होंने देखा एक स्त्री को अचानक पैर के प्रॉब्लम होके वो गिर पड़ी और आजू बाजू में देखा तो स्टूडेंट्स में तो ये बैठा हुआ था कि स्त्री को तो हाथ लगाना नहीं है। फिर गुरु अपने इसमें आ गए तो गुरु ने उसी वक्त पट से वो स्त्री को अपने कंधे पे उठाया और नदी पार करके झट से उस तरफ़ लेके गए और उनको उनके कार्य में सहभागी किया। तो ये बात तो हो गई। ये बात के बाद फिर दूसरे क्लासेस शुरू हो गए। वो स्टूडेंट जो था, एक मेरे जैसा स्टूडेंट पाँच दिन के बाद खड़ा होके बोला, गुरुजी मुझे आपने तो ये ये सीख दी है, लेकिन मैंने तो पाया कि आपने तो वो स्त्री को कंधे पे बिठा के उसको नदी पार करा दी, तो ये कैसा, थोड़ा सा इस पे मैं चाहता हूँ। तो गुरु ने वहाँ उसको ये समझा, जैसे हमें कुमार भैया समझाते हैं कि जी भैया ये जो भी आप सोच रहे हैं ये आपका विचार है, आपके भाव नहीं है। भाव जो है वो तो आपको उधर देखना है कि जो तीस मूल्यों से आप में डेवलप होते हैं वो भाव है, लेकिन ये जो आपका चल रहा है ये विचार है। मैंने तो वो स्त्री को एक मिनट के लिए या दस मिनट के लिए कंधे पे बिठा के छोड़ के आ गए हो, लेकिन आपके आपके विचार तो वो सात दिन से या पाँच दिन के आपके साथ चल रहे। ये हड़बड़ी ना करे, इसे दुरुस्त किए, ये सही है। तो भैया इसके आगे मैं दो मिनट और लेना चाहूँगा। मेरे करीब करीब दस बारह मिनट हो चुके हैं, मुझे और दस बारह मिनट बोलना है। उसमें एक मिनट मेरे स्पाउस का भी रहने वाला है। तो भैया ये देखिए, भाव को सजग करने के लिए हमारे पास टोटल तीस वैल्यूज हमको मिली है, जो भी हमारा ह्यूमन कंडक्ट को एग्जिस्टेंस में रखना है। सबसे पहला है संगीत में रहना, उसमें चार वैल्यूज हमको मिली है, सुख, शांति, संतोष और आनंद। ये सभी जानते हैं कि चार मूल्य बहुत काम की चीज है। देन सबसे उसके आगे अगर ये हमारे में है तो हम इससे हम दिखा सकते हैं, जो बहुत इस पे क्वेश्चंस हुए, बहुत लोगों ने किया कि जनरल लर्निंग जो है धीरता, वीरता, उदारता, दया, कृपा और करुणा, इसके बारे में मैं एक एक मिनट लेके बोलता हूँ आधे एक मिनट में। तो ये छह पॉइंट हमको ध्यान में रखना है। छह और चार हमने दस हो गए, और अठारह जो मूल्य है जो मैंने भैया को बार बार पूछ के याद कर लिए हैं। नौ हमारी क्या बोलते हैं उसको एक्सप्रेस्ड वैल्यू है, स्थापित वैल्यू। स्थापित वैल्यू का मतलब स्थापित मूल्य, और नौ हमारे शिष्ट मूल्य है जो ऑब्जर्वेंस में देखे जाते हैं, मतलब जाने गए या माने गए और जाने गए, और उनके इंडिकेटर है तीन नौ के। तो नौ और नौ अठारह ये हो गए, अठारह और पहले के चार बाईस, और छह आपके जो इसके लिए दिए गए हैं, धीरता वीरता उदारता दया कृपा करुणा, और दो जो है भैया आखिरी में उसको हमको यूज करके देखना है, वो है यूटिलिटी वैल्यू और आर्टिस्टिक वैल्यू। तो इन सबको ये तीस वैल्यू के साथ सिर्फ इनको थोड़ा सा समझने की जरूरत है अपने स्वभाव में। वो स्वभाव मतलब देखिए, स्वभाव का ही मीनिंग होता है कि ओरिजिनलिटी, जैसा मैं बोल रहा हूँ हड़बड़ी करना मेरा स्वभाव है, उसके बिना जमता ही नहीं है। लेकिन धीरे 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 ये देखिए आवाज आ रही है पंछियों की, तो धीरता वीरता उदारता सबको मालूम है। खुद में संतोष लाना यानी धीरता होगी, मैं अपने आप में ठीक हो गया। वीरता यानी मैं दूसरों के लिए तत्पर हो गया। और तीसरी बात है उदारता। उदारता में भैया तत्पर तो हूं ही, लेकिन उसके साथ मैं तन मन धन लगा के काम कर रहा हूं। मेरा भाव सही है, मेरी समझ सही है। अब सही समझ के लिए परसों मैंने डिस्कशन में, मैं जो वीकली डेवलपमेंट मीटिंग में लगा हूं, तो उमेश भैया से मैंने एक सवाल कर लिया कि भैया एक मंदिर में एक पुजारी जी भी ऑफरिंग लेके खड़े हैं और एक चोर भी खड़ा है, दोनों मंदिर में आ गए, तो फिर भैया ये कैसा, चोर को तो मंदिर में नहीं आना चाहिए। समझ के बारे में थोड़ा बताएंगे। तो सभी ने सुन लिया और भैया ने बहुत अच्छी तरह से बताया। भैया देखिए, दोनों की समझ तो सही है कि दोनों चाहते हैं कि मंदिर बना रहे, वो मूर्ति बना रहे, मूर्ति जो है वो बनी रहे, क्यों? लेकिन इनकी जो सही समझ है, राइट अंडरस्टैंडिंग है, वो थोड़ा सा अलग अलग हो सकता है by virtue of their professionalism या जो भी है। पुजारी ये चाहता है कि मंदिर की मूर्ति इसलिए बनी रहे कि मैं हर रोज उनको ऑफरिंग चढ़ाते रहूं और खुश रहूं। ये हो गया एक। अब दूसरे का आंसर सभी को मिल गया है, मैं थोड़ा रुकना चाहूंगा कि चोर भी यही चाहता है कि ये मूर्ति मंदिर लोग आना जाना बना रहे ताकि मेरा भी जो कुछ भी है मौका पाके मैं मूर्ति के गहने चुरा के ले जाऊं। तो ये भैया अपनी अपनी समझ है, इसको डेवलप करना है। ये इसमें बहुत मतलब विनोद भैया ने या सीनियर भैया ने एक क्वेश्चन किया था, या हमारे विनय भैया ने भी एक क्वेश्चन किया था, चिद्री भैया ने, कि ये सापेक्ष है, मतलब परिस्थिति सापेक्ष होता है। जो भी सही समझ है अपने को परिस्थिति सिखाती है कि अभी यहाँ पर क्या करना है। तो जैसा जैसा हमारा समझ और सही समझ डेवलप होगी वैसा हम काम करते रहेंगे। फिर भैया वहां पे आ जाते हैं दया कृपा करुणा। दया कृपा करुणा तो एकदम यानी हमारे जो लाइफ में है वो चलते रहता है। तो दया मतलब क्या है, पात्रता है लेकिन वस्तु नहीं है, ठीक है। बच्चे हैं लेकिन उनके लिए यूएचयू का सिलेबस ही नहीं जा रहा, स्टूडेंट्स है।
उनमें पात्रता है। तो हम लोग अभी लग गए, मैं भी लग गया यूनिवर्सिटी लेवल पे, अजय भैया को साथ में ले लिया अलग अलग कॉलेजेस में जा रहे, कुछ कर रहे। फिर कृपा है, कृपा एकदम उल्टा है, उल्टा पुल्टा जो कुमार भैया बोलते हैं कि वस्तु है लेकिन पात्रता नहीं है, ठीक है। और करुणा मीन्स ये करुणा में दोनों शामिल है। करुणा जो है उसमें ना पात्र है ना वस्तु है, ये सब। एक छोटा सा प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूँ। किसी बच्चे में साइकिल चलाना आता है उसको, वो कहीं से सीख गया है, लेकिन उसको अगर हमने साइकिल दे दी खरीद के तो वो दया होगी। किसी बच्चे के पास साइकिल है या किसी दीदी के पास, लेकिन उसको चलाना नहीं आता, तो हमने हैंडल पकड़ के उसको चलाना सिखा दिया, थोड़ा हमने हमारा समय लगा दिया तो कृपा हो गई। और मेरे जैसे आदमी के पास दोनों नहीं है और मेरे ऊपर जो यूएचवी कर रही है वो करुणा है, मुझे दया भी मिल रही है आपकी और कृपा भी मिल रही है। तो ये सब भैया सार्वभौम अवस्था में जीने के लिए हमको ये करुणा बहुत जरूरी है। हर एक मानव सुखपूर्वक जीने के लिए ये करुणा का उपयोग कर सकता है और उसमें करुणा का एक भाव है। तो भैया ये छह पॉइंट मेरे हो गए हैं। तो बाकी जो है अठारह मूल्य मैंने बहुत अच्छे से याद करके रखा है, कुछ यूज भी करना चालू हो गया हो। तो नौ जो हमारे स्थापित मूल्य है वो जैसे भैया कुमार भैया बोलते पट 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 पट, विश्वास, सम्मान, स्नेह, ममता, वात्सल्य, फिर आखिरी में आता है ये सब बातें हो जाएंगे ना, तो फिर ये वात्सल्य होने के बाद हमारे पास श्रद्धा डेवलप होती है, फिर गौरव करने लगते हैं और फिर हमको कृतज्ञता लगती है। और इन सब का विश्वास फाउंडेशन वालों से लेके प्रेम में जब जाते हैं तो हमको कंप्लीट वैल्यू दिखाई देने देती है। तो भैया ये हो गए स्थापित, लेकिन शिष्ट में देखे, एक्सप्रेस में कैसे देखते हैं, जैसे मेरी हड़बड़ी आप देख रहे हैं, मैं हड़बड़ी इसलिए कर रहा हूं कि समय की तरफ देखते हुए जा रहा हूं। देन ये विश्वास जो है ये हमको सौजन्यता में पाया जाता है, उससे हमारा इंडिकेटर सहयोगिता, सहयोगिता, सहकार्यता बन जाता है। फिर सम्मान में कोई भी लुका छिपी नहीं होती, अरहस्यता रहती है। सम्मान जो चाहिए वो लुका छिपी के साथ नहीं, लोगों के सामने हूं तो मैं ऐसा हूं, ऐसा नहीं, बिल्कुल जीना जो है खुल के जीना जिसे बोलते हैं। देन स्नेह है तो इसमें सेल्फ मोटिवेशन होता है, कर्तृत्व का द्वैत होता है। देन ममता जो है दिखती है तो उदारता जो है तन मन धन आवश्यकता के अनुसार हम लगा देते हैं। फिर वात्सल्य जो है सहजता के लिए चलता है, सहजता दिखाई देती है, लोगों को अर्पित करते हो। वात्सल्य का मतलब ये नहीं है कि मेरा एक घंटा हो गया, मेरा लेक्चर खत्म हो गया। जो मैं भैया की बातें रिपीट कर रहा हूं, मैं प्लीज सभी है, मैंने अच्छे से दो तीन बार सुना है, जो जो मेरी समझ बनी है। भैया ने यही एग्जाम्पल दिया था कि ऐसा नहीं करना है कि देखिए बच्चों को हमारा मेरा समय हो गया, अभी नहीं मेरे पास समय नहीं, मुझे दूसरे काम करना है। नहीं, whenever you will find me, आप मेरे साथ आइए मेरे कॉलेज में, ये उमेश भैया और टीम, प्रतीक भैया है, अजय भैया है, चिद्री भैया है, मैं सबके साथ वात्सल्य, सब मेरे, मैं डीन इंफ्रा हूँ तो मेरे पास टॉयलेट से लेके तो बिल्डिंग की मरम्मत सभी पूरे काम मेरे पास है। सवेरे मेरी ड्यूटी सवा नौ को शुरू होती है और छुट्टी के दिन मैं खुद जाके काम करता हूँ। सभी मुझे सबको सब जानते हैं। छुट्टी के दिन जिस दिन मुझे असाइनमेंट नहीं है, Saturday particularly second and fourth.
तो ये वात्सल्य, श्रद्धा, गौरव ये कब आता है हमको? गौरव, मैं कृतज्ञता, मैंने बोला गुरु आप हो मेरे लिए कि मैं शिष्टता पूर्वक आपके सामने प्रस्तुत हो रहा हूँ और कृतज्ञता में। और जिन्होंने मुझे, मैं ऐसा मानता हूँ कि मैं थोड़ा एक्सेलेंस की तरफ जा रहा हूँ, बिल्कुल मानना चाहिए, गौरव महसूस करना चाहिए कि इसके लिए आप मेरे सहायक है। और ये जो प्रेम है, जो मेरा कंफ्यूजन था भैया ने निकाल दिया, नहीं नहीं भैया ऐसे नहीं चलेगा, आप थोड़ा ध्यान दीजिए। तो प्रेम जो हम व्यवहार में बोलते हैं वो प्रेम यहाँ नहीं है जी भैया, यहाँ पर अनन्यता है। अनन्यता मतलब सहअस्तित्व के भाव में जीना, अस्तित्व के हर इकाई को अपने प्रति संबंध पाना। सिर्फ मैंने वो लव वाला प्यार जो बोला था वो नहीं है, बिल्कुल नहीं है। सिर्फ या माँ वाला प्यार वो भी नहीं है। हर एक इकाई, मुझे मच्छर भी दिखता है तो मुझे, मैं उसे मारू या नहीं मारू, सभी मतलब हमको ये दिखता है। कोई जैसा चित्री भैया ने बोला गाड़ी ओवरटेक करके गया तो उसको ये करना है क्या? नहीं, हमारे, हमारे इसमें हमेशा अच्छा भाव बना रहे। तो ये इतनी बातें मैं इस हिसाब से रख रहा हूं। अब मैं अगले पॉइंट पे जाता हूं कि इसमें तो भैया बहुत सारा है, अगर मुझे करना है तो इसमें ये पाया गया है कि मुझे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, सामने ही है मेरे, कि ये अभ्यास एक और दो में मैंने क्या सुन लिया, और मैं और शरीर की दूरी और वो जो तीन पॉइंट है वो थोड़े देखने के अभी बाकी है, अभी उसमें बहुत समय लगाना है। अभी तो मैं ये सजगता हो गई है और ये मुझ में हुई कि नहीं, ये सजगता जो है ये मैं पॉइंट नंबर फोर के रूप में आपके सामने रखना चाह रहा हूं, और वो रख रही है डॉक्टर ज्योति जो कि डॉक्टरेट है, और वो आपको बताने वाली मुझ में क्या परिवर्तन हुआ है।
जी भैया नमस्ते सभी को।
नमस्ते दीदी, नमस्ते।
मैं doctor Jyoti, PhD in home economics, doctor Prashant की अर्धांगिनी, पिछले 35 साल से हूँ। लेकिन भैया इनमें इनका जिनमें पिछले चार महीनों से कुछ परिवर्तन आए देख रही हूँ। भैया पहले बहुत चिड़चिड़ करते थे, खाना सही समय पर नहीं मिला तो उनके भाव बिगड़ते थे, लेकिन अभी बिल्कुल बदले से लग रहे हैं। अब उनके भाव बिगड़ते नहीं हैं, अभी भाव सलग हो रहे हैं। मुझे उनका समझने का तरीका बिल्कुल बदल गया है। अभी बहुत प्यार से समझाते हैं और संबंध देख रहे हैं। भैया ये घर काम में पहले से रुचि लेते हैं, लेकिन कुछ बिगड़ गया तो चिल्लाहट करते थे, लेकिन अब बिल्कुल अब बिल्कुल नहीं करते। आजकल अगर बाई नहीं आई तो सब्जी काट देते, पोछा लगाने में भी मदद करते हैं।
<laughs> बढ़िया,
Thanks to U H V three. ऐसा ही परिमार्जन इनमें बना रहे, जिसके कारण मुझे बहुत खुशी हो रही है।
बढ़िया,
भैया इतनी तो बात पक्की है कि इन्होंने यूएचवी जारी रखना है और मैं भी थोड़ा समय लगाने का प्रयास करूंगी। जी भैया धन्यवाद, नमस्ते सभी को।
जी जी जी, धन्यवाद ज्योति जी, डॉक्टर ज्योति, आपने सही में मेरे बारे में अच्छा बोला है। भैया लास्ट एक मिनट ले रहा हूँ, थोड़ा मेरा टाइम बढ़ गया है। ज़िम्मेदारी के बारे में तो आपको समझ में आ गया है, मेरे तेरे मुझे खुद को अच्छा लगता है वॉलंटियरिंग करना, एलपीसी करके काम करना, पेड़ लगाना, पौधे लगाना, बहुत सारा हर एक, तो ये इतना सारा स्वयं में समझ के लिए कितना समय लगा सकते हैं? बिल्कुल लगा सकता हूँ भैया, जैसा यशवंत भैया लगा रहे, मैंने कल ही बोला, आप जितना भी बोलेंगे मैं लगा लूँगा। स्वयं के वैभव के रूप में अपनी वर्तमान जिम्मेदारियाँ जो भी है, परस्पर ये अपना जो भी करना है भागीदारी, तो भैया आपने मिनिमम दो घंटा बोला है, बिल्कुल वो तो मैं अभी भी लगा रहा हूँ। आपने देखा मेरी शेयरिंग में कि 112 दिन हमने आपसे पढ़ा है, बाद में तो ये शेयरिंग चालू हो गया। 112 में से सिर्फ मैं कॉलेज के काम से अगर फ्लाइट में बैठा हूँ, सवेरे जाता हूँ साढ़े पांच की तो मुंबई के लिए, तो वहां पर ही वो कांटेक्ट नहीं हो पाया। उस दिन मेरे एक पांच छह क्वेश्चंस नहीं रहे, अदरवाइज मैंने पूरा किया। तो जी भैया मेरी तरफ से मैं समय का ख्याल रखते हुए क्षमा चाहता हूँ, मैंने एक दो मिनट या कितना नियर अबाउट सात मिनट ज्यादा लिए। जी भैया नमस्ते, आज के लिए मेरी तरफ से इतना ही, प्लीज धन्यवाद भैया।
जी जी प्रशांत भैया धन्यवाद, बहुत ही सुंदर शेयरिंग रही। मतलब जिस तरह से आप यूएचवी प्रपोजल्स को समझने का, जीने का प्रयास कर रहे हैं, बहुत ही सुंदर तरीके से आपने रखा है। और दीदी ने जो बातें रखी उसमें से तो ये ध्यान में आ रहा है कि कुछ परिवर्तन हो रहा है। आशा है कि भविष्य में इसी तरह से परिवर्तन जारी रहेगा और जिम्मेदारी के साथ में आप यूएचवी के साथ में जुड़े रहेंगे। भैया आप जिम्मेदारी के बारे में आप और कुछ बताना चाहते हैं, मतलब किस तरह से आप कुछ?
हाँ, मैं समय के कारण बोल रहा था। हाँ है मेरे पास, मुझे दो तीन मिनट दिया जा सकता है।
हाँ हाँ,
और
एक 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 मिनट में भैया शॉर्ट में थोड़ा रखिए तो।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जिम्मेदारी मीन्स जो आपने अभी मुझे भैया ने भेजा है, हमारे जो जैसे पहले मोहन राव भैया थे नागपुर के लिए, तो अभी कोलते भैया देख रहे हैं, जाधव भैया, सभी लोग हैं, इन लोगों ने एक फॉर्म मुझे भेजा है।
हम्म हम्म हम्म। भैया मैं नहीं, मतलब भैया आपने जो स्पेसिफिक कुछ बातें अगर सोच रखी होगी कि यूएचवी को किस तरह से विदर्भ रीजन में आगे लेके जाना है, उसको बात।
जी जी, वही उसी बारे में बात कर रहा था कि हर एक कॉलेज में जाना मैंने शुरू कर दिया है।
हम्म।
अभी हम, मैं और अजय भैया कमिंस में गए थे। अभी तीन तारीख को रामदेव बाबा इंजीनियरिंग में मेरा कुछ शेयरिंग रखा हुआ है, इंडक्शन प्रोग्राम में वो लोग बुलाते हैं, मेरे कॉलेज में भी होता है। तो जैसे ही मुझे ऑफिशियल, मैं वीसी साहब के पास भी गया हूँ, तो जैसे ही जिस दिन वो लेटर मेरे हाथ में आएगा, वैसे तो मैंने काम चालू कर दिया है। यूएचवी के लिए हर जगह हर सिलेबस में जो बताया है, अभी ऑटोनॉमस को सिलेबस बनाने हैं, उसमें ये यूएचवी कंपलसरी डाला डाला जाना चाहिए और लोगों के जीने में आना चाहिए। इसके लिए मैं ये जिम्मेदारी तो मैं संभालने के लिए तैयार हूँ। और बाकी भी सब डेवलपमेंट के लिए, स्टूडेंट डेवलप के लिए आपको एआईसीटी या यूएचवी के लिए मेरा जो भी समय चाहिए, मेरे आदरणीय प्राचार्य बोरकर सर जो रेवत भैया बोलते हैं हम, वो भी मेरे साथ है, जॉइंट डायरेक्टर मेरे छोटे भाई वो भी मेरे साथ है।
जी। हम्म। हम्म।
तो ये रीजन में हम कुछ यूएचवी थ्री का अच्छा काम कर सकते हैं, थ्री फोर। हाँ, यूएचवी थ्री का एफडीपी भी मैं कंडक्ट करना चाहता हूँ अपने यहाँ, अगर आपकी परमिशन मिले तो। इतनी सारी जिम्मेदारियां लेने के तैयार हूँ भैया मैं।
जी
जी भैया नमस्ते नमस्ते।
जी भैया जी।
जी नमस्ते सभी को। बहुत ही बढ़िया शेयरिंग रही, दोनों ही शेयरिंग।
प्रशांत भैया की शेयरिंग से हम सबको दिखा भी कि किस तरह का उत्साह और ऊर्जा है उनमें, और उन्होंने पूरी बात का ठीक से श्रवण किया है, सुना है पूरी बात को ध्यान से, एक एक बिंदु को लेकर उन्होंने शेयरिंग की, उसको लिखा भी है अपनी डायरी में। तो एक विद्यार्थी की तरह उन्होंने विधिवत अध्ययन किया है और उसका परिणाम भी अपने को दिखा कि पिछले चार महीनों में ही उनके आचरण में जिस तरह का परिवर्तन हुआ है, परिवार का सदस्य भी स्वीकार रहे हैं। तो जिस तरह से ज्योति दीदी ने उनके बारे में हुए परिवर्तन के बारे में शेयरिंग की, वो भी सभी के लिए प्रेरणादायक है। प्रशांत जी, आपकी उम्र क्या होगी? लगता है पचपन से साठ के बीच में। अभी क्या उम्र है आपकी? आवाज आ रही है मेरी प्रशांत भैया आपको? जी, बट आपके उत्साह को देख के लगता है कि आप फोर्टीज में होंगे। <laughs> तो जी प्रशांत जी, आपका उम्र क्या है अभी?
जी भैया जी भैया, धन्यवाद। <laughs> भैया आप ही नहीं, मेरे लड़के की शादी होके पांच साल हो गए और सुनबाई जो है वो भी यही बोलती है कि I am very lucky, मुझे इतना अच्छा ससुर मिला है। है ना भैया?
<laughs> नहीं, हाँ हाँ जी जी, बट अभी तक मुझे ऐसा लग रहा था आपकी शेयरिंग की, आपके प्रश्न को सुनकर आ, कि आपकी उम्र फोर्टीज में कुछ होगी।
अट्ठावन हो जाऊंगा मैं सितंबर में, I will be completing fifty. हाँ।
तो बहुत अच्छी ऊर्जा है आप में, बहुत अधिक उत्साह है आप में, और इसका ठीक से सदुपयोग करें।
<laughs> हाँ हाँ, ये सब भैया आपने जो बताया ना ये, हाँ हाँ, बहुत बहुत बढ़िया भैया।
जी
आप ये जो भी आप लोग गाइड करते ना, मैं अच्छे लोगों के साथ रहता हूँ हमेशा हमेशा, देखिए, इसलिए वो मेरी उम्र कमी लगती है और बच्चों जैसा व्यवहार करता हूँ, तो मैं बच्चा ही रहता हूँ। जी जी भैया, धन्यवाद।
बढ़िया। तो भैया आप सुबह के सत्र में आगे भी जुड़े रहें। थोड़ा सा जो मुझे लगता है कि हाँ, विचारों का जो एक भाग अभी थोड़ा सा प्रोमिनेंट है वो भी धीरे धीरे कम होगा और भाव वाले पक्ष में सजगता और बढ़ेगी, जिससे और स्थिरता आएगी और और सहजता आएगी, तो बहुत ही अच्छा रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी।